दोस्तों, बॉलीवुड एक्टर ranbir kapoor और अभिनेत्री alia bhatt को इंडस्ट्रीज की बेस्ट जोड़ी कहा जाता है। इस कपल को फैंस खूब पसंद करते हैं। रणबीर और आलिया की एक प्यारी सी बेटी raha kapoor भी है। दोस्तों, हाल ही में ranbir kapoor ने निखिल के पॉडकास्ट में अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में खुलकर बात की। एक्टर ने बताया कि एक साथ खुश रहने के लिए दोनों ने किस तरह से एडजस्ट किया। निखिल कामत के पॉडकास्ट में शामिल हुए ranbir kapoor ने कई सवालों के जवाब दिए और अपनी पर्सनल लाइफ से जुड़े कई राज भी खोले। दोस्तों, आलिया से शादी और साथ रहने पर ranbir kapoor ने कहा, आलिया ने अपने अंदर बहुत बदलाव किए ताकि मुझे कोई परेशानी ना हो। आलिया तेज आवाज में बात करते थे। मुझे लगता है कि मेरे पिता का लहजा मुझे बड़े होते हुए बहुत परेशान करता है। ये किसी के लिए आसान नहीं होता कि 30 सालों तक आप जिस तरह से बात करते हो और उसको किसी के लिए बदलना। एक्टर ने बताया कि कैसे उनके दिवंगत पिता ऋषि कपूर और मां नीतू कपूर के बीच अक्सर होने वाली बहस ने उन्हें बच्चे के रूप में आघात पहुंचाया था, खासकर उनके पिता के ऊंची आवाज ने। दोस्तों, रणबीर ने आगे कहा कि आलिया एक ऐसी व्यक्ति है जिससे मैं कुछ सालों पहले ही मिला था। मैं जानता था कि वो मेरे लिए बहुत स्पेशल है। एक एक्टर के रूप में, एक कलाकार के रूप में, एक बेटे के रूप में, एक बहन के रूप में मेरे मन में उनके लिए बहुत इज्जत है। वो मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट लाती है। मुझे उनके साथ वैकेशन पर जाना भी बहुत पसंद है, लेकिन मुझे उनके साथ घर आना भी बहुत पसंद है। दोस्तों, रणबीर ने आगे कहा, आलिया ओवर अचीवर है, अपने काम के प्रति बहुत ही मेहनती है और बहुत ही बुद्धिमान भी है। एक्टर ने आगे कहा, आलिया का ध्यान थोड़ा बटा हुआ है, लेकिन पिछले कुछ सालों में उन्होंने आलिया का ध्यान अपनी ओर खींचा है। दोस्तों, आपको बता दो कि ranbir kapoor और alia bhatt ने 2 साल पहले 14 अप्रैल 2022 को शादी की थी। इससे पहले दोनों ने कई साल तक एक दूसरे को डेट किया था। दोनों ने सिंपल तरीके से मुंबई में अपने घर में शादी की थी। इसके बाद 6 नवंबर को आलिया ने बेटी raha kapoor को जन्म दिया। दोस्तों, आप comment करके बताएं कि रणबीर और आलिया की जोड़ी आपको कैसी लगती है।